हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप आज की वीडियो में हम सीखेंगे रेप्टाइल्स के वारे में फ्रेंड्स इस वीडियो को देखने के बाद आप ये जानेंगे कि रेप्टाइल्स क्या होते हैं उन्हें कैसे बोलते हैं तो आएए फ्रेंड्स शुरू करते हैं इस वीडियो को फ्रेंट इस वीडियो को अनतक जरूर देखें लाइक, सेर, सस्क्राइब करें तो चलिए फ्रेंट स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को कोमोडो ड्रेगन यह सबसे बड़ी चिपकली है जो की इंडोनेशिया में पाई जाती है कोमोडो ड्रेगन यह सबसे लंबा और विशेला साफ होता है ब्लैक मॉम्बा यह सबसे विशेला साफ होता है और इसकी लंबाई भी काफी होती है सेल्ट वॉर्टर क्रोकोडाईल यह क्रोकोडाईल अपने गुसे के लिए जाना जाता है घर्याल गड़ी याल यह मगरमच की तरह होता है लेकिन इसका जबड़ा लंबा होता है गड़ी याल गिला मॉइंस्टर यह एक जहरीली चिपकली होती है और इसका सरीर काफी भारी होता है लैदर बैक सी टर्टल लैदर बैक सी टर्टल यह सबसे लंबा और बड़ा टर्टल होता है नाइल क्रोकोडाइल इसका साइज काफी बड़ा होता है और यह बहुत ही खतरना क्रोकोडाइल है नाइल क्रोकोडाइल मोनिटर लिजाड यह काफी भारी और जहरीली छिपकली होती है इसकी पूच काफी लंबी होती है बियर्ड ड्रेगन यह काफी शांत सौभाव की छिपकली होती है बियर्ड ड्रेगन पैंथर, कमेलियन ये अपने रंगों के लिए जानी जाती है ये चिपकली काफी कलरफुल होती है ग्रीन, अनकोंडा ये है एक साप की परजाती होती है जो की काफी लंबा और भारी होता है बॉल, पाइथन ये साप पालतू होते हैं और साइज में काफी छोटे होते हैं बॉल, पाइथन टुआ, टारा ये चिपकली की तरह होता है और ये केवल न्यूजिलेंड में पाई जाता है टुआ, टारा ग्रीन, सी, टर्टल ये कच्वा काफी रंगीन होता है और अपने चटकीले कलर के लिए जाना जाता है ग्रीन, सी, टर्टल गेको ये चिपकली की तरह होती है इसका साइज काफी छोटा होता है और इसे पाला भी जाता है गेको ब्लू, इग्वाना ये चिपकली पेडों पर रहती है और प्लांट इटर होती है ब्लू, इग्वाना ग्रीन, इग्वाना ये भी चिपकली पेडों पर रहती है और प्लांट इटर होती है ग्रीन, इग्वाना माटा माटा, टर्टल इस कचुए का खोल पेड की छाल की तरह होता है रेड, इयर, स्लाइडर इस कचुए को पाला भी जाता है फ्रिल्ड, लिजाड ये अब एक प्रकार की चिपकली होती है फ्रिल्ड, लिजाड बेसी, लिक्स, लिजाड ये चिपकली दोडने में बहुत शक्षम होती है बूम, स्लैंग ये साप कई अलग-अलग रंगों में पाया जाता है ब्लूम, स्लैंग फ्लाइंग, स्नेक ये उडने वाला साप होता है गैबून, वाइपर ये साप काफी लंबा और जहरीला होता है गैबून, वाइपर रेटेल, स्नेक इस साप का आकार और सरीर काफी बड़ा होता है और ये विशैला साप होता है रेटेल, स्नेक अफ्रीकन रॉक पाइथन ये सबसे लंबा साप होता है बमीज, पाइथन ये साप काफी लंबा होता है 20 फिट तक इसकी लंबाई होती है बमीज, पाइथन इंडिगो स्नेक इंडिगो स्नेक इंडियन स्टार टर्टोईज इंडियन स्टार टर्टेज इसके सैल पर स्टार जैसे बने होते हैं फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में थेंक्स पर वाचिंग बबाई